दोस्तों कल मैंने एक वीडियो अपलोड किया था facebook के अपडेट से रिलेटेड। उस वीडियो के अंदर मैंने अपना ये पेज दिखाया था योगा एफ वाई पी, और उस पेज का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया था। तो आप में से बहुत सारे क्रिएटर्स उस पेज को जाके चेक किए और बोले कि भैया आपका इतना अच्छा पेज है, इसके ऊपर एक फुल कोर्स लेके आओ कि आपने इस पेज को ऐसे कैसे मैनेज किया कि आपका ये जो पेज है वो परफॉर्मेंस के लिए भी एलिजिबल है, यानी कि परफॉर्मेंस से पैसे कमाने के लिए भी एलिजिबल है। इन स्ट्रीम एड यानी कि you are able to earn money with in stream ad, in stream ad के लिए भी एलिजिबल है, यानी कि कैसा कंटेंट अपलोड कर रहे हो, कैसा copy paste कर रहे हो कि हर एक चीज के लिए एलिजिबल है। जैसे कि आप देख रहे हो रील्स ओवरले एड्स, यानी कि एड्स ऑन रील के लिए भी एबल है, यानी कि you able to earn money with overlay ads, जो भी है एड्स ऑन रील जिसे हम कहते हैं, ठीक है। उसके नीचे ये स्टार्स का है, ठीक है, इसको मैं फिर से कट करके और यहाँ पे एक चीज दिखा देता हूँ, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं। और ये other monetization tool, you are able to earn money with other monetization tool. ये अदर मोनेटाइजेशन टूल क्या है, जैसे कि सब्सक्रिप्शन हो गया और इवेंट वगैरह हो गया, और भी बहुत सारी चीजें हैं जो कि यहाँ पे अदर मोनेटाइजेशन टूल के अंदर आता है। लेकिन ये सारी चीजें जो कि performance, instream ad, ads on reel, stars और अदर मोनेटाइजेशन टूल, और ये जो योगा एफ वाई पी है, इसका पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आज भी आप जाके विजिट करके चेक कर सकते हो। ऐसे तो आप समय बहुत सारे क्रिएटर्स ने चेक किया और उन्होंने कहा कि भैया फुल कोर्स लेके आओ इसके ऊपर जो कि आप वीडियो अपलोड कर रहे हो, और इस पे जो वीडियो अपलोड हो रही है वो योगा ही अपलोड हो रही है, ठीक है। इस वजह से आप सभी के डिमांड पे ये वीडियो बनाया गया है। इस आप सभी को बताया जाएगा कि कैसे एक copy paste पेज को मैनेज किया जाता है, कैसे इससे अर्निंग की जाती है, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपको बोला था कि मैं इस पेज को एकदम लाइव मोनेटाइज करके दिखाऊंगा कुछ दिन के बाद, और इस वीडियो को मैं अपलोड भी करूंगा जो कि मोनेटाइज करूंगा, ठीक है, यानी कि अर्निंग करके दिखाऊंगा। तो आप सभी ने बोला कि फुल कोर्स ही बना दो, तो चलिए इस वीडियो में सारा कोर्स समझेंगे, सारी चीजें समझेंगे। उससे पहले आपको ये चार चीजें पता होनी चाहिए। चार चीजें क्या, पहली पेज के बारे में आपको पता होना चाहिए, दूसरा पेज के कैटेगरी के बारे में पता होना चाहिए। कैटेगरी का क्या मतलब है, जो कि आप कंटेंट अपलोड कर रहे हो, क्या आपके पेज के कैटेगरी जो आपने सेलेक्ट किया क्या उससे रिलेटेड है, तभी आपका वीडियो वायरल होगा। तीसरा नंबर, आप जो वीडियो अपलोड कर रहे हो क्या सही तरीके से अपलोड कर रहे हो। और चौथा नंबर, आप जो वीडियो अपलोड कर रहे हो उसमें कीवर्ड कैसे लगा रहे हो, यानी कि जो आप कीवर्ड लगा रहे हो facebook के एल्गोरिथम से मैच कर रहा है या नहीं, facebook का एल्गोरिथम उसे समझ रहा है या नहीं, तभी अगर जब वो समझेगा तभी आपके वीडियो को बूस्ट करेगा और वो वीडियो वायरल होगी। तो ये सारी चीज़ें समझने के लिए और ये सारा चीज़ से अर्निंग करने के लिए आपको इस वीडियो को ध्यान से देखना है, जो कि मैंने हर एक छोटी छोटी चीज़ों को कवर किया है। तो ये चारों चीज़ पहले समझे, उससे पहले आपको दो चीज़ें समझनी होती है। वो क्या कि इस टाइप के कंटेंट जो मैं यहाँ पे अपलोड कर रहा हूँ उसको कहाँ से लेता हूँ और उस कंटेंट को कैसे एडिटिंग करता हूँ। ये दो इंपॉर्टेंट चीज़ पहले हम कवर करेंगे, उसके बाद इन चारों चीज़ों को हम कवर करेंगे जो कि मैंने आपको पहले बताया, ठीक है। तो ये चारों चीज़ें कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूँ, भाई आप सबके लिए एक फुल कोर्स लेके आया हूँ जो कि बिल्कुल फ्री है।
यही चीज़ें लोग पैसे लेके आपको सिखा रहे हैं, यही चीज़ें, और इतना नॉलेज भी आपको नहीं देते। तो भाई चैनल सब्सक्राइब तो करना बनता है, सब्सक्राइब जरूर कर लेना मेरे चैनल को, इसलिए नहीं कि मेरा सब्सक्राइबर बढ़े, बल्कि इसलिए facebook से पैसे कमाने के मल्टीपल तरीके बताए जाते हैं। जो भी तरीका आपको आसान लगता है उस तरीका को यूज करके आप facebook से अर्निंग कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। अब यहाँ से हम थोड़ा पीछे जाएंगे और यहाँ से एक बार यहाँ पे और पीछे जाएंगे, ठीक है। और जैसे हम पीछे आते हैं तो आप सभी को ये मेरा पेज जो दिखता होगा, जो कि यहाँ पे अभी कुछ ज़्यादा इंगेजमेंट नहीं है। आप सभी रीच वगैरह देख लो, ए इंगेजमेंट देख लो 53 है, 3 सेकेंड व्यूज सिर्फ 1300 है और नेट फॉलोअर्स जो है कि 20 है। कल के वीडियो में जब मैंने अपलोड किया था तब इस पर 9 फॉलोअर्स थे, अभी 11 फॉलोअर्स बढ़ चुके हैं। तो ये आपने मैंने अब ये सभी क्लियर हो गया। और इस पेज को मैं शो करा देता हूँ, ये जो योगा एफ वाई पी है, इस पेज का जो नाम है आप सभी देख सकते हो, यहाँ पे इस पे विजिट भी कर सकते हो। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, वहाँ से भी आप सभी इस पेज को चेक कर सकते हो। और इस पेज को मैं लाइव मोनेटाइज करके भी दिखाने वाला हूँ, ठीक है। यहाँ पे ये हो गया। चलिए इसको मैं कट कर देता हूँ और रील्स पे क्लिक करता हूँ तो आप सभी यहाँ पे देख लो कि रील्स किस टाइप का अपलोड है। यहाँ पे बहुत सारे क्रिएटर्स कहेंगे कि भाई आप इस पे कुछ अलग तो नहीं ना अपलोड कर रहे हो। तो देखो भैया रील्स इसी टाइप का अपलोड है योगा से रिलेटेड, तो यही कंटेंट हम फाइट करके अपलोड करना सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इसको बैक कर देता हूँ, ठीक है। कंटेंट जो होता है कुछ इस टाइप का होता है, जो कि मैं यहाँ पे प्ले कर देता हूँ। और ये जो कंटेंट होता है इस टाइप के कंटेंट बहुत ही तेज़ी से वायरल होते हैं, क्योंकि इसको योगा कौन सा आसन है ये नहीं देखा जाता, बल्कि ये जो चीज़ें होती है इसको थोड़ा वल्गर टाइप से देखा जाता है, मतलब गलत नज़रिए से देखा जाता है। इस वजह से इन वीडियोस पे इंगेजमेंट बनती है और जब इंगेजमेंट बनती है तो facebook का एल्गोरिदम ऑटोमेटिक इन वीडियोस को वायरल करता है, ठीक है। तो ये सारा कुछ समझ गए। सबसे पहले हम क्या करेंगे, कंटेंट फाइंड करना सीखेंगे। तो अब हम आएंगे यूट्यूब के अंदर। यहाँ पे यूट्यूब पे आते हैं हम लोग। यहाँ पे जैसे कि आपको यहाँ पे एक चैनल दिख रहा होगा योगा आर्ट। चलिए आपको सर्च करना है yoga art, A R T art. अब इस चैनल को मैं क्यों योगा आर्ट जैसे मैं सर्च करूँगा तो हमारे सामने ये योगा आर्ट एक चैनल आएगा करके। ये फिल्टर पे आते हैं हम लोग, सर्च फिल्टर पे क्लिक करेंगे और ऑल पे क्लिक करके चैनल पे क्लिक कर देंगे, अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे हमारे सामने एक चैनल आएगा जो कि योगा आर्ट है। आप सभी यहाँ पे देख सकते हो इस चैनल पे अभी तकरीबन 8000 सब्सक्राइबर है और यहाँ पे जो वीडियोस आप देख रहे हो यहाँ पे एक सौ चौरानवे वीडियोस डल चुकी है और सिर्फ 8800 सब्सक्राइबर है, ठीक है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो ये बताएगा कि ये जो चैनल हमारे इंडिया का नहीं है, ये यूनाइटेड स्टेट का चैनल है, ठीक है। और यहाँ पे बैक आ जाते हैं, इसको मैं कट कर देता हूँ। और बैक आके अगर आप लोग वही वीडियोस के सेक्शन पे क्लिक करोगे तो इसके कुछ अलग ही लैंग्वेज यानी कि बाहर कंट्री का चैनल है, तो इसको हम इंडिया में यूज़ करके इससे अर्निंग कर सकते हैं, बहुत ईजी है, ठीक है।
तो यहाँ पे ये हो गया। तो मान लो कि मुझे इस वीडियो को डाउनलोड करना है, ये वाला वीडियो, ये वाला वीडियो। तो आप में से बहुत सारे क्रिएटर्स को नहीं डाउनलोड करना आता है, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहाँ पे मैंने सिखाया कि कैसे इसको डाउनलोड करना है, जल्दी से डाउनलोड कर लो। तो यहाँ पे मैं डाउनलोड करना नहीं बता सकता, यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस के खिलाफ है, मेरा चैनल उड़ जाएगा भाई, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे डाउनलोड करना आप टेलीग्राम से सीख लो वहाँ से, ठीक है। अब इसको हम एडिटिंग करने का प्रोसेस सीखेंगे। तो चलिए मोबाइल के स्क्रीन पे चलते हैं, वहाँ पे एडिटिंग करना सीखेंगे। उसके बाद इन उन चारों प्रोसेस को फॉलो करके और पेज को कैसे ग्रो करना है वो सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अब मोबाइल के स्क्रीन पे।
चलिए दोस्तों आ चुके हैं हम लोग अपने मोबाइल की स्क्रीन में। तो सबसे पहले जो काइन मास्टर है, काइन मास्टर को ओपन करना है। अगर आपके पास नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में लिखा है टेलीग्राम का, वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हो। चलिए काइन मास्टर को हमने ओपन किया, कुछ ऐसा इंटरफेस आ रहा है। तो यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, ये क्रिएट का ऑप्शन दिख रहा है ये वाला, जैसे कि इसके ऊपर आपको टैप करके ओपन कर लेना है। इसको जैसे आप टैप कर लोगे तो ये क्रिएट का एक ऑप्शन और दिख रहा है, ये जो आपको दिख रहा होगा ये वाला, यहाँ पे आपको टैप कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग टैप करते हैं। Then आपको यहाँ पे क्या करना है, ये जो आपका ये 16.9 का रेशो है, ये सब मत डाउनलोड, इस पे मत क्लिक करना है, ये सब पे नहीं करना है, ठीक है। इस पे आपको क्लिक करना है, ये सही है, इस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो इस पे जैसे क्लिक करोगे तो यहाँ पे ये जो क्रिएट का एक ऑप्शन है, ये जो आपको दिख रहा है, ये क्रिएट का एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है इसके अंदर, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं तो कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो चलिए यहाँ पे आपको क्या करना है, मीडिया का एक ऑप्शन है, जो डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, डाउनलोड जहाँ से आपने किया होगा वो आएगा, बाकी आप में जहाँ भी आ रहा होगा वहाँ पे आपको क्लिक करना है और कहीं नहीं, जिसके, जिस फोल्डर के अंदर होगा। तो हमारा इस फोल्डर के अंदर है तो इसी के अंदर हम लोग क्लिक करते हैं। तो चलिए इसको मैंने ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आप सभी देख सकते हो मेरे पास पहले भी बहुत सारी योगा की वीडियोस है। यहाँ पे देखो, ये देखो, ये देखो, ये सब जो है ये सब योगा की वीडियो है। तो अभी जो मैंने डाउनलोड किया वो ये है, ठीक है। तो इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ से, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया, ये ओके कह रहा तो ओके कर देते हैं। देखिए हमारे पास ये वीडियो आ गया, लेकिन ये कैसा वीडियो है, ये चौड़ा वीडियो है, ठीक है ना। इसको लंबा करने के लिए हमें क्या करना होगा, ये पेन जूम का एक ऑप्शन आएगा। देखिए यहाँ से मैं टैप कर लेता हूँ। आपको जहाँ का पार्ट थोड़ा सा लग रहा है कि हाँ ये पार्ट ठीक है, ये पार्ट मतलब रुकेगा ऑडियंस, तो जैसे कि ये पार्ट है यहाँ पे, ये देखो यहाँ पे, यहाँ से मैं इस पार्ट को कट करूँगा। यहाँ से मान लो कि ये देखो इस पार्ट पे जैसे आप ये जो पीला लाइन है इस पे अगर आप टैप करोगे इस लाइन के अंदर में तो ये पीला हो जाएगा, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने टैप किया ये पीला हो गया। तो यहाँ पे जैसे इस पे टैप करोगे तो यहाँ पे कैची का ऑप्शन आएगा, जो कि यहाँ पे आपको ये दिख रहा है, इस कैची के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आता है, ये बता रहा है लेफ्ट का, इसका मतलब है ये जो आप देख रहे हो ये वाला, ये लेफ़्ट का है, यानी कि ये हमें लेफ़्ट का साइड, अगर इस साइड का पार्ट काटना है इधर का तो इसको दबाना है, अगर इधर का पार्ट काटना है इस लाइन के तो ये वाला दबाना है, और दोनों के बीच से काटना है, दोनों को अलग-अलग करना है तो ये ये वाला दबाना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे ये सारा हटा देता हूँ और लेफ़्ट साइड वाला काटेंगे हम लोग, तो लेफ़्ट ट्रिम लेफ़्ट कर दिया, ये आ गया, ठीक है। मान लो कि ये पंद्रह सेकंड का मुझे रखना है, सिर्फ पंद्रह सेकंड का, ये पंद्रह बीस सेकंड का, तो ये पंद्रह बीस सेकंड का रखेंगे। फिर से यहाँ पे आगे आके और यहाँ पे एक कैंची वाला जो ऑप्शन है इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। तो चलिए इस पे हमने क्लिक किया। क्लिक करने के बाद हमें क्या करना है, अब इधर का पार्ट काटना है, इधर का, इधर का ये पार्ट ठीक है, इधर का हमें काट देना है। तो इसके लिए क्या है, ये राइट साइड है, ये देखो ये राइट साइड है और ये लेफ्ट साइड है, तो ये हमें ट्रिम राइट पे करना होगा। तो चलिए मैं इसको यहाँ पे ट्रिम राइट पे करके काट देता हूँ। ये हमारा कितने सेकंड का हो गया, यहाँ पे देखो इक्कीस सेकंड का, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा इक्कीस सेकंड का, ठीक है ना। तो यहाँ पे इक्कीस सेकंड का हो गया। अब इसको हमें क्या करना है, पूरा फुल स्क्रीन करना है, ठीक है दोस्तों। फुल स्क्रीन करने के लिए हमें क्या करना होगा, चलिए यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, इस पीले वाले इस लाइन पे फिर से टच करेंगे, ठीक है। इस पे टच करोगे तो ये इधर से ऐसा खुल जाएगा। जैसे खुल जाएगा तो आपके सामने ये पेन जूम का एक ऑप्शन आता है, देखो ये पेन जूम, यानी कि हम लोग जूम करेंगे, ठीक है। इसको मैं कट कर देता हूँ, पेन जूम पे क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे जूम करेंगे तो आपको पहले दोनों को इक्वल कर लेना है। जैसे कि ये जो चीज़ है इक्वल, इसको इक्वल करने के लिए आपके पास ये बीच में जो ये दो इक्वल का साइन है इसके ऊपर टैप करना है। जैसे इसके ऊपर टैप करोगे तो कुछ ऐसा लाइनिंग आ जाएगा। अभी देखो ये ऐसा लाइनिंग आ गया। जब ऐसा आ जाता है तो आप जूम करोगे तो पूरा वीडियो जूम होगा, ठीक है। तो चलिए इसको यहाँ से मैं दोनों हाथ से, जैसे फ़ोटो को आप जूम करते हो ऐसे दोनों साइड से ऐसे डबल करके, वैसे इसको दोनों हाथ से बड़ा करके जूम कर लेना है। तो चलिए मैं इतना जूम कर लेता हूँ इसको। ये, ये हो गया है जूम, देखिए ये यहाँ पे मैंने इसको जूम कर दिया, ठीक है। ये जूम हो गया और ये कुछ ऐसा दिख रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा इस साइड कर लेंगे ताकि ये अच्छा दिखे, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे, ठीक है, ये ऐसा दिखेगा। एंड गाइस ये जो है ये जूम करने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है, ठीक है। तो ये हमारा रील जो है कि बन के तैयार हो गया। ये शॉर्ट रील है, लॉन्ग रील से हमने काट के बनाया तो इससे Koy Problem नहीं होने वाला और ये काम कर, ठीक है। तो इसको हम एक्सपोर्ट करेंगे। अब यहाँ से एक्सपोर्ट करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पे बैक आ जाते हैं और ये जो यहाँ पे आपको दिख रहा है ये होम का ऑप्शन, इस पे आपको टैप करना है इसके अंदर, ठीक है। तो चलिए इसके अंदर मैं टैप कर देता हूँ और यहाँ पे 720 पे हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे। 720 पे अगर इसको थोड़ा सा ऊपर करेंगे, ये 720 यहाँ पे दिख रहा है, ये इसके ऊपर हम एक्सपोर्ट करेंगे तो ये पाँच एम बी का बना। इसको थोड़ा सा ज़्यादा एम बी का बनाएंगे हम लोग, तो ये थोड़ा सा लॉन्ग कर लेते हैं। ये लॉन्ग हो गया छः सात एम बी का, नौ एम बी का, ठीक है। तो यहाँ पे सेव एज वीडियो का एक ऑप्शन आएगा, ये देखो यहाँ पे इसके ऊपर टैप करके हमें वीडियो को सेव कर लेना है। चलिए ये सेव हो रहा है, कुछ इस तरीके से आपको बनाना है जो कि बहुत आसान है। चलिए अब इसको अपलोड करना सीखते हैं।
दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि एडिटिंग कितना आसान था। अगर आपको लगता है कि एडिटिंग मुश्किल है या फिर आपके पास काइन मास्टर नहीं है तो वो भी टेलीग्राम में मिल जाएगा, ठीक है। मुश्किल है तो आप इस वीडियो को डाउनलोड करके इस वीडियो को बार-बार देख सकते हो, ठीक है, इससे आपको आसानी होगी। चलिए यहाँ पे facebook को ओपन करते हैं। facebook को ओपन करने के लिए मुझे पता है आप में से बहुत सारे लोग जो है कि बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हो इन चारों चीज़ों को सीखने के लिए, जो कि मैंने पहले बताया। यहाँ पे हम लोगों को क्या करना होगा, ये, ये, ये जो हमारा पहला योगा क्लास एक जो प्रोफाइल है इस पर क्लिक करेंगे, ठीक है। यहाँ से जैसे आप क्लिक करोगे यहाँ पे लोगो पे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको क्या करना है, ये देखो पेजेस का एक ऑप्शन है, ये देखो ये पेजेस का, यहाँ पे आपको टैप करना है, ठीक है। यहाँ पे जैसे आप टैप करोगे तो ये फुल प्रोसेस है, इसको ध्यान से समझना, ठीक है। ये हमारा पेजेस वाला काम आ रहा है, पहला पार्ट, पहला पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक क्रिएट का एक ऑप्शन मिलेगा, ये देखो क्रिएट का ऑप्शन है, ठीक है। इसके ऊपर आपको यहाँ पे टैप कर देना है। जैसे आप यहाँ पे टैप करोगे तो ये गेट स्टार्टेड का ऑप्शन आएगा, गेट स्टार्टेड पे आपको टैप करना है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना क्योंकि ये प्रोसेस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। यहाँ पे आप समझ लो कि आप कुछ भी नाम रख सकते हो, तो योगा आर्ट ही रख लो, योगा आर्ट। आप कुछ भी अलग नाम रखना, yoga art two point two point zero. Next कर देता हूँ मैं यहाँ पे। नेक्स्ट करने के बाद आपका क्या है, हेल्थ एंड ब्यूटी से रिलेटेड है ना, तो यहाँ पे एक ही कैटेगरी को सिलेक्ट करना, ज़्यादा को नहीं करना। क्रिएट कर लेते हैं, इस बार हमें एक को करना है, ऐसे तो आप तीन कर सकते हो, ठीक है। क्रिएट कर पे हमने क्लिक किया तो एक क्रिएट हो रहा है, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे सीखेंगे कि इस पेज पे जो हम वीडियोस को कैसे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि पेज बनाया हमने, कैटेगरी भी सिलेक्ट किया, इसको आप ये सब मत फील करना है, ठीक है। यहाँ पे edit work, edit action button ये सब जो है अभी आपको करने की कोई ज़रूरत नहीं। अगर आप लोग ये बाकी जो आपको कस्टमाइज़ करना होगा वो कर लेना। फिर से हम यहाँ पे स्किप कर लेते हैं, जो आपको प्रोफाइल फ़ोटो लगाना है या फिर बैक कवर फोटो वो सब आप लगा सकते हो अपने हिसाब से, उसमें इतना टेंशन नहीं है। अपने दोस्तों को अगर आप इनवाइट करना चाहते हो तो यहाँ से इनवाइट कर सकते हो। इनवाइट पे क्लिक करोगे तो ये आपके सामने जितने भी दोस्त हैं वो सबको एक बार में सेलेक्ट कर लो। यहाँ जैसे कि ये है, ये एक बार में सेलेक्ट करके यहाँ पे जैसे आप सेलेक्ट करोगे सेलेक्ट ऑल हो गया, और यहाँ पे जैसे क्लिक करोगे इनवाइट ऑल, देखो यहाँ पे इनवाइट ऑल, तो यहाँ पे जस्ट हम लोग इनवाइट ऑल पे क्लिक करके नेक्स्ट कर देंगे तो इस पेज का इनविटेशन सबके पास चला गया। इससे क्या होगा कि हमें कुछ रिसेंट जो एक्टिव मेंबर्स मिल जाएंगे जो इसको लाइक करेंगे और या फिर इस पेज को फॉलो करेंगे। तो जैसे हम वीडियो अपलोड करेंगे तो उन वीडियोस को देखेंगे वो लोग, और जैसे उस वीडियो को देखेंगे तो हमें थोड़ा जेन्युइन बूस्ट मिल जाएगा उन वीडियोज़ के लिए। अब नेक्स्ट करेंगे यहाँ पे बता रहा है पेज नोटिफिकेशन your profile, तो यस डन टिक करके डन कर दिया। हमारा ये जो है पेज बन गया सेम कैटेगरी का और अच्छा पेज बना, साफ सुथरा, जिस पे कोई इशू नहीं है, पेज अच्छा है, पेज वायरल होने वाला है, मतलब कि पेज रिकमेंडेबल है, ठीक है। ये काम हमारा एक हो गया। अब हम करेंगे वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका, कि आखिरकार किसी भी वीडियोस को अपलोड करने का सही तरीका क्या है। चलिए दोस्तों, स्टार्ट टूट बता रहा है, तो जो वीडियो अभी हमने एडिटिंग की थी उसी वीडियो को अपलोड करना सिखाएंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पे आपके सामने ये प्लस का आइकॉन आएगा, देखो ये प्लस का आइकॉन है, इस प्लस के आइकॉन पे क्लिक करना है। और पहली बात देखो दोस्तों, आप कोई भी वीडियो को अपलोड करते हो, उस वीडियो को अपलोड करने का तरीका आपका सही नहीं है तो वो वीडियो कभी भी वायरल नहीं होगा। अब ये कैसे, जैसे कि facebook का जो एल्गोरिथम है वो आपके कीवर्ड से ही उसको पता चलता है कि आपका वीडियोस किस टाइप का है और किस टाइप के लोगों को दिखाना है। जो उस टाइप के लोग उस टाइप के वीडियोस को देखते हैं, तो उस टाइप के लोगों के पास आपकी वीडियोस जाएगी तो वो वीडियो क्या होगा, वो वीडियो होगी वायरल, क्योंकि उसमें इंगेजमेंट ज़्यादा आएगा। तो सबसे ज़्यादा मैटर रखता है कीवर्ड और अपलोडिंग का तरीका और जो आप उसमें पॉपुलर हैशटैग लगाते हो वो। तो वही चीज़ अभी हम लोग सीख रहे हैं, इसको आपको ध्यान से देखना है, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसको मैं कट कर देता हूँ और यहाँ पे प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपका वीडियो है, देखो यहाँ पे चार ऑप्शन आता है। आपका रील है तो रील से अपलोड करना, स्टोरी डाल रहे हो तो स्टोरी से, लाइव से, या फिर आपका लॉन्ग वीडियो है तो अपलोड आप वीडियो से करना। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, गलत तरीके से बिल्कुल भी अपलोड नहीं करना है। जैसे कि मैंने अभी बताया कि गलत तरीके से अपलोड करोगे तो आपका वीडियो वायरल नहीं होगा, तो इन चीज़ों को ध्यान से समझो। तो बस इसको हम कट कर देते हैं। यहाँ से हम लोग किस पे अपलोड करेंगे, ये जो रील्स का ऑप्शन है, रील्स का, क्योंकि हमारा जो वीडियो है वो रील्स है, रील फॉर्म में हमने एडिट किया है क्योंकि रील्स जल्दी वायरल होते हैं। तो चलिए इसको रील्स को हम लोग यहाँ से रील्स पे क्लिक करेंगे, जो हमारा वीडियो है उसको हम लोग सेलेक्ट कर लेंगे। तो इस वीडियो को हम लोगों ने सेलेक्ट कर लिया और ये नेक्स्ट का एक ऑप्शन है, नेक्स्ट पे हम लोग टैप कर देंगे। और यहाँ पे आप सभी देख सकते हो कि ये क्या बता रहे हैं, describe your reel, you can also add hashtag here. देखो यहाँ पे describe your reel, you can also add hashtag here. इससे कहने का मतलब है आप अपने रील्स के लिए कुछ यहाँ पे लिखो और टैग लगाना मत भूलना है। वही हैशटैग हम लोग यहाँ पे सही तरीके से लगाएंगे तभी वो हैशटैग काम करेगा और हमारी वीडियो जो है कि वो वायरल होगी। तो इससे आपको क्या समझ आता है कि हैशटैग लगाना भैया बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये हैशटैग लगाने के लिए तो ये खुद बोल रहा है facebook, ठीक है। तो इसके पॉपुलर हैशटैग क्या है वो आपको पता होना चाहिए, जैसे कि योगा वाले वीडियोस को, तो वही चीज़ अभी आपको पता चलेगा। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे योगा, योगा मान लो कि आपका चैनल है आर्ट टू पॉइंट ज़ीरो, यहाँ पे हमने लिखा और योगा आर्ट टू पॉइंट ज़ीरो और यहाँ पे लिख देंगे हैश टैग और यहाँ पे लिख देंगे पहले रील। देखो हैश टैग के रील्स, एल ई रील्स, देखो जैसे आपने रील्स लिखा ना, ओनली रील्स लिख के और इसको कट कर देना। अब बात आती है जो हमारा इसका जो पॉपुलर हैशटैग है उसे डालने की। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हैशटैग पे हम लोग क्लिक करेंगे, ठीक है दोस्तों। हैशटैग पे जैसे क्लिक करेंगे तो योगा, देखो यहाँ पे योगा हमने लिखा, जो कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा 57 मिलियन पोस्ट है यहाँ पे, देखो यहाँ पे 57 मिलियन। तो इसी को टैप करेंगे तो यहाँ पे योगा वाला पोस्ट हमारा लग गया। अब इससे क्या होगा कि इस हैशटैग से रिलेटेड अभी तक जितने लोगों ने वीडियो देखी होगी उन सभी लोगों के पास ही हमारा वीडियोस धीरे-धीरे जाना स्टार्ट होगा। इससे क्या होगा कि जो facebook के एल्गोरिदम को पता चलता है कि भैया ये योगा वाली वीडियो है, ये कीवर्ड से ही पता चलता है facebook के एल्गोरिदम को, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी बहुत सारा हमें यहाँ पे हैशटैग लगाना है। फिर से यहाँ पे आपको ये जो वन टू वाला दिख रहा है इस पर टैप करना है। ये हैशटैग का ये बटन है, इस पर हैशटैग पे टिप कर, टिक, इसको दबाना है। फिर उसके बाद यहाँ पे लिखेंगे योगा, देखो फिर से योगा लिखोगे तो योगा से योगा प्रैक्टिस, ये देखो ऊपर वाला योगा प्रैक्टिस, इसको सिलेक्ट करेंगे। फिर से यहाँ पे हैशटैग लिखेंगे और यहाँ पे ध्यान से देखो वीडियो वायरल करने का प्रोसेस है योगा लव, इसको वीडियो वायरल करने का प्रोसेस है। तो ये सारे हैशटैग आप देखते जाओ। यहाँ पे फिर से यहाँ पे लिखेंगे हैशटैग, फिर लिखेंगे योगा, यहाँ पे योगा इंस्पिरेशंस, ठीक है। फिर से यहाँ पे हैशटैग लिखेंगे, फिर लिखेंगे योगा कम्युनिटी, जितने भी है योगा से रिलेटेड सभी आपको लगाते जाना है। योगा चैलेंज, फिर हम लोग लिखेंगे हैशटैग, फिर उसके बाद हम लोग लिखेंगे योगा, देखो योगा, यहाँ पे योगा लिखा है, योगा बिगिनर्स, एंड यहाँ पे फिर से हैशटैग लिखेंगे योगा लाइफ। जितने भी हैशटैग थे योगा से वो सारे हैशटैग हमने यहाँ पे लगा दिया। अब इससे क्या होगा कि इससे हमारी वीडियो को इनिशियली बूस्ट मिलेगा और हमारी जो वीडियोस है वो वायरल होगी, ठीक है दोस्तों। तो ये इस तरीके से आपको ये काम करना है। अब ये जितने भी हमारा जो हैशटैग है ये सभी काम करेगा वीडियो को वायरल करने के लिए। और जो मैंने एडिटिंग प्रोसेस बताया, जो भी सारी चीज़ें बताया, उस सबको आपको फॉलो करना है, ठीक है। और आपको यहाँ पे ऐड टॉपिक का एक ऑप्शन आएगा, देखो ये ऐड टॉपिक का ऑप्शन आएगा, ये इसको सिलेक्ट करना मत भूलना कि आपका जो वीडियो का टॉपिक है वो क्या है। तो चलिए मैं इसको कट कर देता हूँ और आपको एक बार और समझा देते हैं। यहाँ पे देखो ये ऐड टैग, ये तीर का आइकॉन है ना, ये तीर का आइकॉन दूसरा नंबर वाला है, इस पर आपको टैप करना है। चलिए यहाँ पे इसको हम टैप करते हैं। यहाँ पे आपके सामने बहुत सारी ये खुल के आएगा कि आपका जो वीडियो का क्या है, मतलब टॉपिक क्या है, किस टाइप का टॉपिक है, तभी इससे पता चलता है कि आपका जो टॉपिक है वो किन लोगों को दिखाना है, किन लोगों को उन टॉपिक में इंटरेस्ट है। देखो building blog, toys, beauties, fitness tips, ये देखो फिटनेस टिप्स, रेसिपी, तो हमारा क्या है फिटनेस टिप और ब्यूटी, ये दो में जाता है। तो चलिए हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से फिटनेस टिप को एक ऐड कर लेंगे, ब्यूटी को ऐड कर लेंगे, ठीक है। और दो चीज़ को हमने यहाँ से ऐड कर लिया, ठीक है। दो चीज़ को ऐड करने के बाद ये जो आपका सेव का ऑप्शन आता है, ये देखो यहाँ पे सेव, ये देखो ये सेव का ऑप्शन है, सेव को हम लोग सेव पे क्लिक करके इसको सेव कर लेंगे। और यहाँ पे जैसे आप देखो कि टॉपिक जैसे हमने ऐड किया तो ये बता रहा है फिटनेस टिप एंड ब्यूटीज। देखो यहाँ पे इसके अंदर ये देखो फिटनेस टिप्स एंड ब्यूटीज। इससे इसको क्या पता चला कि भैया ये किस टाइप की वीडियोस है, कहाँ दिखाना है, इससे पूरा कंप्लीट। यानी कि अपलोडिंग का भी एक अलग ही तरीका होता है। अगर आप लोग सही तरीके से अपलोड नहीं करते हो तो आपका वीडियो वायरल नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे इसको शेयर नाउ पे अब हम लोग क्लिक करेंगे, जो शेयर नाउ है यहाँ पे शेयर नाउ करके ये वीडियो शेयर हो गई। तो आपको कुछ इस तरीके से वीडियोस को एडिटिंग करना है, कुछ इस तरीके से वीडियोस को लेना है और कुछ इस तरीके से वीडियो को अपलोड करना है, तभी जाके आपके वीडियोस वायरल हो पाएंगे और लॉन्ग टर्म तक आप अर्निंग कर पाओगे इस टाइप के वीडियोस की। क्योंकि ये जो वीडियोस है ये प्रीमियम कंटेंट के अंदर आता है, तो इस टाइप के वीडियोस पे जो है कि डॉलर भी ज़्यादा बनते हैं। तो डॉलर सुन के मुझे पता है आप सभी बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हो और आप सबसे ज़्यादा तो मैं खुश हो रहा हूँ, क्योंकि डॉलर में अर्निंग करना बहुत बड़ी बात होती है हम जैसे क्रिएटर्स के लिए या फिर हम आप जो भी हैं। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला मिला तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, वीडियो को जरूर लाइक कर देना। अगर आपका कोई क्वेरीज है तो कमेंट सेक्शन में बता देना। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी दूसरे वीडियो में।